हेलो गाइज आप सभी का बाला की रसो यूटुब चैनल पर स्वागत है आज की रैस्पी है मेथी के थेपले बनाना तो आइए स्टार्ट करते हैं मेथी के थेपले बनाना थेपला बनाने के लिए ये हमने एक छोटा बाउल आटा लिया है दो बड़े चमच हमने बेसन लिया है और ये ओल लिया है हमने पांच से छे लसन की कलियली है इसको मैंने बारीक तरफ से कद्दुकस कर लिया है एक छोटा अद्रक का टुकडा लिया है इसको भी बारीक तरफ से कद्दुकस कर लिया है दो हरी मिर्चली है इसको भी मैंने बारीक कद्दुकस में करा है और ये मेथीली है ये मैंने एक हम चोट सबस्क्राइब करें करें चम्मच मेख परी ली औरầम कुर्ण आपकर लिए हैं चुठाई चम्मच लाल मिर्ची पॉडर लिया है एक छोटा चम्मच मैंने अजवैन लिया है इसको मैं हाँ से थोड़ा सा क्रश्ट कर लूँगी और इसमें डाल दूँगी चुठकी भर मैं हिंग डाल रही हूं और अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी हाँ से अब मैं इसके अंदर दो चम्मच ओईल डालूँगी बस हमें दो चम्मच ही ओईल डालना है और इसे आटा बना कर हम त्यार कर लेंगे जिस प्रकार से हम पोटिक आटा बनाते हैं उसी प्रकार से हमें आटा त्यार करना है अब मैं पानी से आटा गूंकर त्यार कर लूँग और यह हमारा आटा त्यार हो चुका है अब मैं इसमें आधा चम्मच ओल डालूंगी और यह हमारा आटा गुनकर त्यार हो चुका है यह मैंने तवे को ग्यास पे गर्भ होने के लिए रख दिया है इधर मैं आटे को एक बारोड हाथ से सट कर लेती हूँ और इसके मैं पेड़े कर लूँगी और बिल्कुल मैं छोटे-छोटे लोईयां बनाऊंगी इसकी और इसकी मैं इस प्रकार से गोल-गोल लोईयां बना कर त्यार कर लूँगी अब मैं एक पेड़े को उठाऊंगी और सुखा अटा लगा के इसकी रोपी बेल कर त्यार कर लूँगी और ये हमारा थेपला बिल्कर त्यार हो चुका और इधर हमारा तवा भी गरम हो चुका है इसी प्रकार से मैं दूसरा थेपला भी बिल्कर त्यार करूँगी ये हमारा दूसरा थेपला भी बिल्कर त्यार हो चुका है अब मैं थेपले की साइट चेंज करूँगी अब मैं थेपले पे ओई लगाऊंगी और ये हमारा थेपला कितने अच्छे से सिकर त्यार हो चुका है इसी मैं प्रेलेट में निकाल लूँगी और इसी प्रकार से मैं दूसरा थेपला भी शेख लूँगी और इस थेपले पे भी मैं ओल लगा दूँगी ये हमारे थेपले में ठीके कितने अच्छे से सिकर दियार हो रहे हैं ये हमारे सारे थेपले बन कर तियार हो चुके हैं गैस को मैंने बन कर दिया है इसे भी मैं प्लेट में निकाल लूँगी ये हमने थेपलो को एक प्लेट में सर्व कर दिया है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें